वेल्कम टू अन्बोक्सिंग इन हिंदी अन्बोक्सिंग अन्बोक्सिंग अन्बोक्स करने वाले हैं यह देखे अगर आपके पास में कोई लैपटोप की हार्डिस्क हो अलग से या फिर जो सेटा वाली एससडी भी हो तो वो आप इस के अंदर लगा सकते हो आप इसके फीचर्स या डिटेल्स देखना चाहों बोक्स पर तो आसानी से चेक आउट कर सकते हो इसके उपर बोक्स पर दिये ग केस का बोक्स फटाफन इसको ओपन करते हैं ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं गए मुझे मैंने परचीज किया इसको रेट्रो फील के कारए इसके इसके लिए फील देखोगे ना काफी रेट्रो स्टाइल है वाली जो केबल है वो आती है मौशली हार डिस्क के साथ में तो वाली ही मिलती है इसके साथ आप देख सकते हो यह वाली साथ में यह स्टेबलाइजर मिला है जिससे हम लोग स्टेबल कर सकते हैं अपनी सेटा हार डिस्क को अब देखें जनाब है क्या यह चीज़ आपको याद है टेप रिकोडर में पहले पुराने समय में ऐसी कैसे ठोकती थी किसको याद है नेचे कोमेंट्स में हाजरी लगाना बस यह साइड में गाने अलग होते तो यहां पर बिलकुल वही फील है अब इसके अंदर है एक सेटा SSD enclosure है आपको करना क्या होता है इसके में कुछ खास नहीं करना बस यहां से स्क्रीके से slide कीजिए यहां पर यह जो space मिल जाता है आपको यहां पर देखिए ध्यान से आप सेटा का port मिल जाता है आपको यहां पर आपकी hard disk इसको insert कर दिया आपको और फिर इसको वापिस कर देना है बंद कुछ खास नहीं है कुछ problematic नहीं है बहुत ही आसान सीधा simple slick function है इसका यह में अच्छा लगा बंद कर दीजिए अपनी केस को और उसके बाद लगा लीजिए इस केबल को और कर लीजिए अपने लैप्टोप या कपन और हार्डिस्क लगाने के पाद ऐसे गिरी तो समसो हार्डिस्क जा सकती है यह सबसे बड़ी प्रोब्लम है इसलिए आपको कहा गया उसके अंतर थोड़ा वो रब्राइज आप लगा लेंगे ना यह आपको बताया गया यह रबर वाला ताकि आपकी हार्डिस्क बहुत जादा बज़े ना बहुत जादा इसे मतलब ब्लास्टिंग ना हो मतलब ऊपर गिरिये तो थोड़ा सा वहां पर शिक्योर रहे तो यह था इस एससडी सोरी हार्डिस्क के साथ सेटा 3 लिखा वा इसके उपर और आप देख सकते हो इसकी डिटेल्स में आगर बताना चाहूं तो आपको यहां पर 2.5 इंचीस वाला जो उसकी कोई भी एससडी और हार्डिस का आप जो सेटा वाली है वह इसके इंदर लगा सकते हो यह आपको मिल जाती है मतलब लेस दें थाउजन रूपीज पांसो छिस्सोर रुपे हजार रुपे लगवग ऐसे ही मिलती है क्यूल टीज पर डिपेंड करता है कंपनी इसकी र लाइक कर दो वीडियो को शेक कर दो साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दब लिजी और काफी छोटा सा फर्म फेक्टर है मैंको काफी अच्छा लगा है यह हार्डिस्क